अभिनेता सोनू सूद आप सभी अच्छी तरह से जानते होंगे, जो कि दबंग मूवी में छेदी लाल का किरदार निभाए हुए थे। अभिनेता सोनू सूद को हर कोई पहचानता है। अभिनेता सोनू सूद काफ़ी अच्छे दिल के इंसान हैं और करोड़ों लोगों की वो मदद किए हैं और करते ही रहते हैं और अक्सर बिहार वगैरह में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर रहते हैं, क्योंकि बिहारियों की जो बाढ़ आई थी उसमें काफ़ी उन्होंने मदद किया था और वैसे भी जो भी उनके पास में जाता है उनकी वो काफ़ी मदद किया करते हैं। बहुत अच्छे दिल के इंसान हैं, उनकी तारीफ़ तो बनती ही है। लेकिन इस समय एक न्यूज़ वायरल हो रहा है जो तेज़ी से ट्रेंड कर रहा है और आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि ऐसे न्यूज़ से सावधान भी रहा करिए, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि आचार्य धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी महाराज एक सौ इक्यावन कन्याओं का विवाह करवाने वाले हैं आठ मार्च को। आठ मार्च को ही शिवरात्रि का दिन पड़ रहा है और उसी दिन एक सौ इक्यावन बहनों का वो विवाह करवाएंगे। और उन्होंने इस बार कहा है, हालांकि वो हर वर्ष कुछ न कुछ कन्याओं का विवाह करवाते हैं, लेकिन उन्होंने कहा है कि इस वर्ष दहेज स्वरूप में सभी एक सौ इक्यावन बहनों को एक एक मोटरसाइकिल दहेज स्वरूप में भेंट करेंगे। मित्रों, आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि आचार्य धीरेन्द्र शास्त्री महाराज की इस प्रक्रिया में जो संत महात्मा हैं, जो बड़े बड़े जो है ट्रस्ट हैं, ऐसे लोग तो कुछ मदद किया करते हैं। जो आम पब्लिक है ऐसे लोग भी कुछ न कुछ सहायता किया करते हैं। गुरुदेव जी महाराज किसी से एक रुपये नहीं लेते हैं तो वो कहाँ से भरपाई कर पाएंगे इतनी भारी खर्चे की। तो धीरेन्द्र शास्त्री महाराज को किसी भी नेता द्वारा, किसी अभिनेता द्वारा कोई मुआवजा नहीं दिया जाता है, यह गलत बातें हैं। धीरेन्द्र शास्त्री महाराज को आम पब्लिक और साधु संत, बड़े बड़े ट्रस्ट हैं जो कि ट्रस्टाधीश लोग जो है गुरुदेव जी महाराज की मदद किया करते हैं ऐसे बड़े कार्यों के लिए। लेकिन एक खबर जो इस समय चल के आ रही है, मैंने देखा यूट्यूब पे, और मैं आप सभी को सावधान करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि खबर ये है कि अभिनेता सोनू सूद bageshwar dham sarkar के पास में मिलने के लिए गए और उसके अलावा उन्होंने पाँच करोड़ रुपए भी दान दिए एक सौ इक्यावन कन्याओं के विवाह के लिए। मित्रों, आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि यह खबर पूरी तरह से झूठ है, एक हज़ार एक परसेंट झूठ है, इसमें कोई सच्चाई नहीं है। आप यूट्यूब पे सर्च करके देखेंगे तो सोनू सूद गए bageshwar dham, लेकिन एक्चुअली ये भी बात गलत है, सोनू सूद bageshwar dham गए ही नहीं हैं। मैंने धाम से भी यह पता किया कि क्या सोनू सूद यहाँ पे आए, तो सोनू सूद तो अभी bageshwar dham sarkar का दर्शन करने भी नहीं गए हैं और वहीं उन्होंने पाँच करोड़ रुपए दान में भी दे दिया। कितनी फेक न्यूज लोग फैलाते हैं, शर्म नहीं आती है। एक इतने अच्छे महात्मा के ऊपर वो लांग छांग लगाते हैं। हालांकि सोनू सूद की तारीफ है उसमें, लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री जी महाराज के ऊपर कहीं ना कहीं कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रहे हैं ऐसे लोग, क्योंकि धीरेन्द्र शास्त्री महाराज किसी से भी अनुदान नहीं लेते हैं। एकमात्र नेता और अभिनेता ऐसे लोग होते हैं जो किसी को एक रुपये दान नहीं देना चाहते हैं। हालांकि सोनू सूद तो दिया करते हैं, कई जगह पे उन्होंने दिया है, लेकिन धीरेन्द्र शास्त्री जी महाराज की मदद करने के लिए कोई भी आगे नहीं आता है।
मात्र एक ट्रस्टाधीश होते हैं, बड़े बड़े साधु संत महात्मा होते हैं, जैसे देवकी नंदन ठाकुर जी महाराज हैं, हमारे अनिरुद्धाचार्य जी महाराज हैं, प्रदीप मिश्रा जी महाराज हैं। ऐसे महाराज लोग जो होते हैं, ये लोग भी सहायता करते हैं ऐसे महात्माओं की। तो मैं आप सभी से इतना ही कहना चाहूँगा कि ऐसे खबर से सावधान रहिए। गुरुदेव जी महाराज के दर्शन करने के लिए अभी भी नहीं गए हैं सोनू सूद, और उनको पैसा देने की बात ही बहुत दूर की है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। जय श्री राम, जय bageshwar dham.